याराना तेरा मेरा तूटेगा कभीना साथ ये तेरा मेरा छूटेगा कभीना याराना तेरा मेरा तूटेगा कभीना साथ ये तेरा मेरा छूटेगा कभीना बीती रात मुंबई में हुआ आने वाले गाने याराना का सॉंग लॉंच पाइफ्रेंशिप्स डे आने वाला है और ऐसे में आशित छाबरा लेकर आए हैं दोस्ती पर ये खुबसूरत गाना जिसका नाम है याराना पैसे सॉंग लॉंच पर पहुंचे फिशाल जेटवा तो आए इन्हीं सबसे जानते हैं इस गाने के बारे में आज का दिन बहुत स्पेशल है मेरे लिए बिकॉज अचली फ्रेंशिप ऐसा कॉंसेप्ट है जिसके उपर जो भी गाने बनाए गए है वो सारे एवर ग्रीन है और वो एक ऐसा उसमें अफेक्शन ऐसा प्यार है जिसके लिए एक अट्मोस्ट ऐसी फिलिंग आती है जब हम सेल्फलेस लव की बात करते हैं वो हमें अपने फ्रेंश के लिए आती है और एक टाइम आता है जब हमारे साथ कोई भी नहीं देता है ओल्ब या सथे लिए बाहर जाते है और फे देद्पीन दाब हम किसी और कंट्री तो हमे वह हमरी फैमिल नहीं habr als अजग और फ्रेंस ज़र मिल जाते है तो यह कैसा इसा रिलेशना सकता है और इसको आउट्शान करने के लिए एक ढृशन सिही एक तॉत सबस्टेर जब करूछलर तोज़ तोज से था रुट्वे करने मत्रयूरा इसका कि है आप आप सब्सक्ता हैं प्रग्चेन गाना के लिए प्रकुने प्राइब लाख पूरेगा है, तोज दुना थे प्राइना के लिए and I'm sure आप सब को भाइब लगेगा गाना and I am very happy कि Ghana already 8 गंटे में already 1 million से उपर जा चुका है so there's a lot of love I am getting and I am very very happy already actually क्या होता है जबी भी हम कोई फेस्टिवल के लिए वेट करते हैं चाहे वो to celebrate love valentines होता है और रक्षा बंदन के लिए हम अपनी sister को dedicate करते हैं वो दिन पर friendship एक ऐसा concept है जिसके लिए कोई दिन ही नहीं चाहिए मुझे तो मुझे लगा कि इससे कोई better day नहीं है कि जिस दिन मेरा birthday है तो क्योंना मैं अपने companions को एक return gift दूँ और आज जैसा मैंने बता हित्तवाक से आज international friendship day है तो यह ऐसा merge था मेरे लिए कि इस मौके को मैं छोड़ना नहीं जाता था तो उसी thought पे गाना लिखा मैंने अपने director से बात करी कि मैंने सकंसे पे गाना लिखा और इसी particular day पे मुझे गाना प्रेजेंट करना है बस इसी तरह से यह song पूरा plan हुआ, video plan हुआ और सारी चीज अच्छे से execute करी हमने हमने काफी सारी plannings करी, बहुत सारी internal thoughts थी हमारी और उसके बाद हमने सारी चीज एक्जेक्यूट करी है और जैसा आपने पूछा birthday wish सबसे पहले किस ने किया है तो जो मेरा birthday wish है, जो obvious है वो मेरे best friend है, मुझे बर्टे के टाइम के पांच मिंट पहले ही कर दिया था So as you know, a friend is always there for you, no matter if there's no one else मैं compose भी करता हूँ, गाना लिखता भी हूँ, गाता भी हूँ और conceptualize भी करता हूँ तो यह एक dynamic space है मेरे जहां पे मेरे बहुत चालेंजिग होता है क्योंकि मुझे हर जॉब को उतनी beautifully करना पड़ेगा क्योंकि मेरे viewers और मेरे listeners के लिए वो बहुत जादा inspiring होना चाहिए and obviously because इस पूरी process में कहीं सारी चीजें ऐसी है जिसमें बहुत सारी complications भी आती है कभी कहीं पी opposition lyrically हो सकता है, कभी directionally problem आ सकती है तो मैं सारे departments को explore करते हुए and I like to be creative मैं चाहिए वो direction हो, चाहिए वो writing हो, composing हो मैं सारी चीज में थोड़ा interaction करता हूँ और उस creative space को explore करते हुए ये पूरे गाने का concept complete हुआ and मैं जितने भी songs अभी बना रहो हूँ और जितने मेरे पास बन चुके अभी तक you will see कि मेरे सारे songs को compose भी मैंने किया है, लिखा भी मैंने और गाता भी मैं हूँ इसका reason है कि different individual spaces है जो मैं खुदी कवर करता हूँ तो कहीने कहीं वो मेरे लिए easy भी होता है क्योंकि मेरी composition को मुझे cater करना है तो I try my best कि मैं उसको किस best space में implant कर सकता हूँ so creatively it becomes easy मैं ये बहुत ऐसा debate है आज की rate में जिसको मैं इस समय तो नहीं कहना चाहूँगा but यह हम सब को पता है कि हमने original songs की जो validation है और जो original songs का presence है वो आज की generation और इस करन डेकेड में मुझे लगता नहीं कि हमारे पास है and मैं अभी भी सुनता हूँ कि पुराने गाने लता जी के और अफी जी कि इतने सारे songs जो हम सब सुनते आ रहे है उन पर रिमिक्स भी बनते हैं और रिमिक्स बहुत अच्छे भी होते हैं कहीं सार अच्छे भी होते हैं लेकिन एक song की जो life है समहाँ वो life आज की rate में बहुत जादा control है वो life मुझे लगता है कि हम एक hafta, 10 दिन, 15 देस तक ग गाना सुनते है और उसके बाद हम जबी भी उस गाने को दुबारा सुनते हैं तो हमें लगता है कि अभी इसका एक्सपाइरी आ गया है तो देन आए थौट कि एक उरिजिनल सॉंग जो है उसकी लाइफ इस अल्वेस एवर लास्टिंग तो इस गाने को लिखा सबसे पहले और क्योंकि रूट में फ्रेंशिप है इस गाने की तो कॉंपोजिशन भी उसी के राउंड बनाया और गाय की उसी तरीके से की गई है और आप देखेंगे जितने भी scenes depict किये गए वीडियो में भी वो सारे हमारे real life से बहुत ही टाउनी और बहुत ही organic friendship में बहुत सारी चीज़े reflect करती है सो वो सारी चीज़ों को compile करके यह बहुत अच्छा moment हमने create के and I'm very very happy, very thankful and very excited all of the things together तो यारा ना गारा भी अच्छा लगा और भाई जारा भी अच्छा लगा सच कहूं तो मुझे song सच मुझ बहुत पसंदाया, दिल से पसंदाया और आज का दिन सच मुझ बहुत सारी reasons के वज़े से बहुत जादा special है क्योंके अनीश का आलबम launch है, चारो दोस्त मेरे है और आज इनका birthday है साथ में मेरा भाई, मेरा छोटा भाई, वो इस song के साथ अपना आलबम में launch कर रहा है और वो debut कर रहा है, तो मेरे लिए यह इस से इसलिए बहुत जादा special है दीपक मेरा फ्रेंड, इतने साथ हम दोनों साथ में audition करते है और हम दोनों ने साथ में बहुत सारे auditionों में धक्ये खाये हैं ट्रेन में, फिर बस में, हमें एक दूसरे को lift दिये इतना सारा काम हमने साथ में किया है आज मुझे अच्छा लग रहा है कि मैं उसके song launch में मैं आया हूँ और भाई को first time मिला हूँ बट amazing work, अभी आराना होई जाएगा amazing work, बहुत beautiful song है friendship के लिए इतना अच्छा song बनाया है thank you for making this song और कोई भी एक song पे इतना काम करना और इतना यहां तक पहुंचाना यह ज़रा भी easy काम नहीं होता इसके लिए बहुत महनत लगती है और भाई ने बहुत जादा महनत किये and I hope कि यह लोगों के दिल तक पहुंचे और बहुत अच्छा काम करें एक चीज जो मैं अल्रेडी हम लोग याद करके है मैं चाहता हूँ मेरा भाई बोले वह वाली बात जो बोली थी ना कि हमेशा मैं इसके लॉंच पे जाता हूँ यह वाला ओके सो यह बात है कि आज एक्चुली मेरे लिए बहुत स्पेशल दिन है क्योंकि हमेशा मैं रेडी होता हूँ और भाई बोलता है चल आज मेरे मुवी के लाउंच पे आजा, Salaam Vikings के के लाउंच पे आजा आज मेरा ये सोंग लाउंच हो रहा ये मुवी लाउंच हो ओरी है आज मैंने भाई को बोला भाई तू आ जा मैं मेरे लांच में लेके जाता हूं तुझे वेरी बिग ठीग तिंग ये अनिश भाई उसने मुझे बहुत मदद किया इसके वज़े से मैं यहाँ पर हूँ जैसे लोने बताया ना कि याराना में यारी और साथ में भाई गरी सारी एक साथ जैसे आप देख रहे ना कि यह जो कनेक्शन है यह इतना और गानिकली बन गया हमारे बीच में मैं से जिस ताज फरस्ट है मिला हूं लेकिन अब आपको नहीं लगेगा क्योंकि इसकी बिज़े जा रहा है पीबेक तो बहुत अच्छा मिल रहा है देन अनीश भाई से मिले उनके घर पे एंड फिर सिट उस दिन मिला तो हमारी बॉंडिंग बहुत अच्छे से ऐसे मतलब क्वेक्ली हो गई थी तो मैं डेफिनिटली इन सब को थैंक्यू बहुत अच्छा और विशाल को फो कमिंग यह तो मेरे फ्रेंद्स लोक मुझे ओंग लगिए था कि बहुत प्यारा सौंग हैं और एक्च्छे मेरे इन फ्रेंच डिले प्रेंच जानता हो मेरे जुरी कंवें से जानता हो मेरे तो पले मेरे ने पहिज़ था तो देखो तो नोस्टेलजी होगा तुम्हें, क्योंकि कॉलिज में हम बहुत गुम्ते थे ट्रेकिंग पर जाते थे, साथ में चड़ी बड़ी आरे प्रॉपर तो इस वेरी रिलेटेबल उनलोक ले तो उनका कॉल आया, वीडियो कॉल आया और इमोशनली टाइप वो दिवे लिए लाए कि यार बहुत प्यारा सौंगे और यो अला लुकिं बारी गुड़ी बारी बारी तो यह बहुत बारी पढ़िया है फीड़ी तो बहुत अच्छा मिल रहा है, आपी अल्रड़ी कुछी गंटों में एक मिलेन ऊचुका है अल्रड़ी यह बैज लिए तो फीड़ा ड़े विए लिए लिए में अच्छा को अनजाना तेरी मेरी दोस्ती इतनी खास हो की पुरी दुनिया का है काश ऐसा दोस मेरे पास पी हो सिवा मुझे किसने है जाना याराना तेरा मेरा तूटेगा कभी ना साथ ये तेरा मेरा चूटेगा कभी ना एक लाइन मैंने लिखी थी इस गाने के लिए जिस जमाने में सब ने किया अंजाना सब चल पड़े हैं करने आशिकी और हम चल दिये निभाने अपना याराना थाउ ये ज़र्णीी सब्सक्राइं सब्सक्राइब ये इस नो बुछ ऩरे सब्सक्राइब तो मैं special thanks विशाल सर को बोलना चाहूँगा डिरेक्टर जो है उन्होंने bonding के लिए भी हमें workshop करवाया तो हमारे लिए वो बहुत special था और कुछ नई चीज सिखने को मिली as an actor तो इसका अश्रे सर को भी जाता है सब कहते हैं कि मुझे जब दोस्ती का नाम लिया जाता है तब मुझे अपने school के भचपन के friends याद आता है तब क्यूंकि उस purity में जो fragile mind था जो एक heart था जो purity थी हमारे अंदर हम उसके थूँ एक friend बनाते थे और वह हमेशा मुझे याद आता है मेरे school के friend वसंथ है मॉसमी है बहुत सारे अभी मैं ऐसे नाम लेने जाओंगा तो बहुत हो जाएंगे बढ़ मुझे अपने बचपन के दोस्त बहुत जादा यादा आता हाई के साथ हमारा पूरा याराना है हमारा touchwood कभी fight भी नहीं होता हमारे discussion होते हैं बहुत है जरूरी है तो उसके साथ हमारा याराना है एक सीन है जिसमें हम चारों बाइक पे जारे हो और वह पे फ्यूल खतम हो जाता है तो हीस दड़ चिंदी फ्रेंड जिनके पस कभी पैसे नहीं होते हैं वह मेंचे पांसों का नकली नोट लेके गुमते हैं और इनकी इन से फाइट हो जाती है तो पैसे लेके नहीं है गाडी में फ्यूल निदल वाया तुमें एन उस ताइम पर सेट पर इनको इनके साथ में थाइट करनी थी जिस्ट पर दे कामरा और फाइट थोड़ी सी रियलिस्टिक होने के वज़े से इनकी यहां पर ब्लीडिंग हो गए थी यहां पर इंजर्ड बट विद नोट रियलाइज वर सो स्पोर्टी और यहां आगे जिए उस शूट के दौरान अभी भी पहले भी और आगे जितना भी वक्त आने वाला है उस हर पल में याराना हर चीज में जलकेगा यह शुरू हो गया यह खतम नहीं होगा अभी है अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें कमेट देके अपनी राय जरूर दें और ऐसे ही एक्स्लूसिफ कंटेंट के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब जरूर करें अगर आप यह वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेस्बुक पेज को फॉलो जरूर करें नाम तो आप सब जानते ही हैं सास बहु और बेटिया